यूपी के शामली में दहेज के लिए महिला डॉक्टर की हत्या कर दी गई। इतना ही नहीं, बहन की मौत की सूचना पर जब उसके दोनों भाई मौके पर पहुंचे तो ससुराल वालों ने उनसे मारपीट भी की। आरोप है कि करीब एक साल पहले डॉक्टर आयशा की शादी हुई थी, जिसके तुरंत बाद से ही ससुराल वाले दहेज में कार और पैसों की मांग करने लगे और कई बार उनकी मांग को पूरा भी किया गया, लेकिन उनका लालच बढ़ता ही गया और आखिरकार दहेज के लिए आयशा को फांसी लगाकर मार डाला। यूपी के प्रतापगढ़ में बारात निकालते वक्त पुरानी रंजिश को लेकर विवाद हो गया, जिसके बाद जमकर गोलियां चली। गोली लगने से 3 लोगों की मौत हो गई और 6 लोग घायल हो गए। इस मामले में प्रधान के पति सहित 4 लोगों के खिलाफ नामजद मुकदमा दर्ज किया गया है। तनाव को देखते हुए गांव में पुलिस को तैनात कर दिया गया है। यूपी के लखीमपुर में पोल्ट्री फार्म पर सो रहे युवक की अज्ञात बदमाशों ने गोली मारकर हत्या कर दी। परिवार ने इस घटना के पीछे किसी तरह की पुरानी रंजिश होने से इनकार किया है। पुलिस ने अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। यूपी के फतेहपुर में गर्भवती रेप पीड़िता को उसके ही पिता ने गंगा में डुबाकर मारने की कोशिश की, लेकिन वहां मौजूद लोगों ने बचा लिया। जानकारी के मुताबिक गांव के ही एक दबंग ने नाबालिग लड़की से रेप किया और जुबान खोलने पर जान से मारने की धमकी दी। लड़की गर्भवती हो गई तो पिता ने आरोपी के खिलाफ कार्रवाई करने की बजाय बेटी को ही मारने का प्लान बना लिया। पुलिस ने लड़की के पिता पर हत्या की कोशिश और रेप के आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। मध्य प्रदेश के बैतूल में नाबालिग लड़की की रेप के बाद हत्या कर दी गई। घटना की सूचना मिलने पर पुलिस अधिकारियों ने फॉरेंसिक एक्सपर्ट के साथ मौके पर पहुंचकर जांच शुरू कर दी। पुलिस के मुताबिक लड़की अपने छोटे भाई के साथ घर में अकेली थी, बाकी परिवार वाले मजदूरी करने गए थे। इसी दौरान इस घटना को अंजाम दिया गया। राजस्थान के चूरू में नाबालिग को अगवा कर रेप का सनसनीखेज मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि गांव का ही एक व्यक्ति काफी दिनों से लड़की का पीछा कर रहा था और उससे छेड़छाड़ करता था। वारदात के दिन उसने लड़की को अगवा किया और खेत में ले जाकर उससे रेप किया। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। राजस्थान के अलवर में एक महिला ने प्रेमी के साथ मिलकर अपने ही पति की हत्या कर दी। वारदात को अंजाम देने के बाद लाश को सड़क पर फेंक दिया गया। पुलिस ने जुर्म का खुलासा करते हुए महिला और उसके प्रेमी के साथ उसके दो दोस्तों को भी गिरफ्तार कर लिया है। बिहार के दानापुर में रंगदारी नहीं देने पर पीडब्ल्यूडी विभाग के इंजीनियर पर बदमाशों ने फायरिंग कर दी। इसी गोलीबारी में इंजीनियर बाल बाल बच गए, लेकिन उनका ड्राइवर घायल हो गया। पुलिस के मुताबिक इंजीनियर से 20 लाख रुपए की रंगदारी मांगी गई थी, लेकिन उन्होंने इसे नजरअंदाज करते हुए पुलिस को सूचना नहीं दी थी। राजस्थान के बारां में चाय वाली की पीट पीट कर हत्या कर दी गई। जानकारी के मुताबिक गोविंद नागर की पावर हाउस के पास चाय की दुकान थी। गांव में बिजली नहीं आने के बाद एक दर्जन से ज्यादा लोग पावर हाउस पहुंचे और जब वहां बिजली विभाग का कोई कर्मचारी नहीं मिला तो उन्होंने चाय वाले से जानकारी मांगी, जिस पर उसने कुछ भी पता होने से इनकार कर दिया। बस इसी बात से नाराज होकर उन लोगों ने चाय वाले की पिटाई कर दी, जिससे उसकी मौत हो गई।
ओडिशा के पारादीप में सीवेज शिपिंग कंपनी के जनरल मैनेजर की हत्या का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। पुलिस ने इस मामले में 5 लोगों को गिरफ्तार किया है। शुरुआती जांच के मुताबिक हत्या के पीछे बिजनेस विवाद था, जिसको लेकर OSL company ने इस साजिश को अंजाम दिया।